कोरोना वैक्सिन से जुड़े हुए चार अपडेट साथ ही वुडियो में शेयर करने वाला हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टन्ट आपको मेंस नहीं करने चाहिए कुछ अच्छी खबर भी है तो वुडियो को पूरा जरूर से देखना नए हो जाहन पर पहली बार आये हो तो च पे बेक्सिन से स्टार्ट हुई थी वह हुई थी हेल्थ केर वरकर्स के लिए और वह अल्मोस्ट कम्प्लीट हो चुकी है तो अब फरवरी के 1st week से frontline workers को जो है अब vaccine मिलने वाली है तो यहाँ पे frontline workers में आप किसे consider कर सकते हो आसान बाद सामागे एक्जामपल दो तो police force जो है उसे आप frontline workers में consider कर सकते हो और ऐसे 2 करोण लोग को vaccine देने का plan है जो यहाँ पे first week of February में start हो जाएगा और center निये सारे states को पता दिया है आगे बरते second update के ऊपर जो जुड़ा हुआ है pregnancy के साथ तो यहाँ पे health experts का यह मानना है कि अगर आप corona की vaccine लेते हो तो आपके pregnancy के plan को जो है वो आप 2 months तक जो है 2 months तक डिले कर दो यहाँ पे आप एक बार आपके जो expert doctors है उसे consult करके आपका जो final decision जो है वो ले सकते हो आगे बरते next update के ऊपर जो जुड़ा हुआ एक नई vaccine के साथ जिसका नाम है Covovax अगर आपने कल का वीडियो देखा था तो मैं आप उसमें आप उसमें को बताया था कि Serum Institute India ने जो है Novavax की vaccine के trials के लिए apply कर दिया है तो उसी vaccine का नाम जो है वो है Covovax जो किस company ने बनाई है Novavax तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यह जो wax है यह common रहेगा आगे कोवो लग जाता है तो विजिकली यह Novavax ने बनाई है वैक्सीन है और यह काफी अच्छी निकल के आई एप्रॉक्सिमेटली 89 पॉइंट सम्थिक उसकी एफिशनसी है तो 90% पकड़के आप चल सकते हो जो काफी अच्छी है और 60% नए वेरियंट पे है तो डेफिनेटली एक अच्छी वैक्सिन जो है आने वाले सावे में इंडिया के लिए बन जाएगी और यह वैक्सिन बनाई है यूएस बेस्ट कंपनी ने तो यहाँ पर अगर मैं बात कर है वो बॉन इन यूएस है आगे बड़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ जो जुड़ा हुआ है जर्मनी के साथ अब यहाँ पर यूर्पेन यूनियन जो है उसमें काफी वैक्सिन की कमी जो है वो देखने को मिल रही है काफी जो है वो शॉर्ट सप्ला है तो ऐसे में य हम लीगल एक्सिन लेगे जो वैक्सिन को अगर डिले करोगे तो यहाँ पर पहले उन्हें मॉटरना की वैक्सिन डिले होते हुए दुखी और फाइनली अब जो ऐसे में जो है वो लीगल एक्सिन जो है वो ले सकते है क्योंकि उन्हें जो है वैक्सिन के सप्लाइस नहीं मि रही है तो प्रायोरिटी जो है वो इंडिया को मिल जाती हूद अभी तक एक भी बार ऐसा सुने में नहीं आया है कि वेक्षिन के डोसिस नहीं है या फिर कम डोसिस इंडिया के अंदर तो ये अच्छी बात है इंडिया के लिए आसा रखता हूं आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और यहां तक वीडियो देखा है ना तो एक लाइक का बटन तो बनता है लाइक कर दो और साथ ही कर दो चैनल को सब्सक्राइब ताकि आप कोई भी अपडेट मिसना करो अगले वीडियो में आप